क्या हो अगर मैं तुम्हें कहूँ कि बिग थ्री का Era वापस आ रहा है तो? देखो, मैं एक यूट्यूबर हूँ एंड तुमने बहुत सारे यूट्यूबर से ये बातें सुनी होंगी। one piece, नारुतो और ब्लीच, इन तीनों सीरीज को बिग थ्री कहा जाता है, जहां पर ये शोनन जंप के मोस्ट पॉपुलर मांगास में से एक है। एंड इनका एक Era हुआ करता था जब ये तीनों एक समय पे एक साथ रिलीज हुआ करती थी, तो ये इस लेवल का डोमिनेट करती थी कि और किसी मांगा को टिकने ही नहीं देती थी। वो सारे के सारे जबरदस्त सीरीज इनके तूफान में बह के अंडररेटेड हो जाते थे। ये सारे बातें तो तुमने जरूर सुनी होंगी एंड मैं ये कह रहा हूँ कि वो Era दोबारा से वापस आने वाला है। फिलहाल एक डेढ़ साल में नहीं आने वाला, उसके बाद आने वाला है। एंड मैं आज ये वीडियो बना के प्रेडिक्ट कर रहा हूँ। प्लस इन्होंने जो यार शोनन जंप को दिया था कमा के, वर्ल्ड वाइड पॉपुलैरिटी के साथ उन्होंने अंधा पैसा छाप के दिया, वो यार नेक्स्ट लेवल पे चला गया। एंड इसी वजह से आज के समय पे भी शोनन जंप बिग थ्री को सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट करता है एंड सबसे ज्यादा प्रमोट भी करता है। हालांकि अभी की जो जनरेशन है वो बस बिग थ्री का नाम सुनी है। सच बताऊं मेरे बारे में तो मैंने भी बस बिग थ्री का नाम सुना है, हालांकि मैंने बिग थ्री को देख लिया और मुझे पता है ये कितने कमाल के सीरीज है, लेकिन उस Era के बारे में मैंने बस सुन रखा है कि भाई एक समय हुआ करता था जब ये तीनों एक साथ रिलीज हुआ करती थी, तो यार इनका राइवलरी उस लेवल पे था, उस कंपटीशन के चलते ये तीनों ही हमेशा शोनन जंप में टॉप पे रहा करती थी, इनके बीच का कंपटीशन नेक्स्ट लेवल पे था। पर अब वो चीज हम दोबारा विटनेस करने वाले हैं। boruto का मांगा अभी चलेगा, कम से कम पांच साल तो खींचेगा, बिकॉज वो मंथली मांगा है। उसकी स्टोरी नारुतो जितनी लंबी तो नहीं है, लेकिन वो मंथली मांगा होने के वजह से वो शायद 80 से 90 चैप्टर तो और जाएगा ही। वहीं अगर मैं बात करने जाऊँ one piece की, तो मेरे हिसाब से अभी भी तीन आर्क बचे हुए हैं। एल्बाफ जो कि मेरे हिसाब से तो दो साल चलना ही चाहिए, उसके बाद हो सकता है लाफ्टेल आइलैंड आर्क आए एंड उसके बाद फाइनल वॉर आए एंड इन सब के बीच में हमें गॉड वैली आर्क भी दिखाया जाए, जो कि यार शॉर्ट में बैक स्टोरी आर्क होगा मेरे हिसाब से। एंड ये सारी चीजें समेटने में ओडा सेंसे को कम से कम पांच साल और लगने ही वाले। वहीं अगर मैं बात करूं ब्लीच की, तो ब्लीच का भी एनिमे में करंटली चल रहा है thousand year of blood war arc and उसका कोर थ्री आने वाला है, उसके बाद कोर फोर आएगा और उसी के साथ ब्लीच का thousand year of blood war arc जो है वो खत्म हो जाएगा। वहीं कुछ लोगों को ये लग सकता है कि यार उसका राइटर आगे की स्टोरी क्यों नहीं लिख रहा, बिकॉज हेल आर्क का एक चैप्टर डाल दिया है, उसके बाद आगे क्यों नहीं चल रहा। तो देखो इसके बारे में पहले ही रिवील हो चुका है, जो एनिमे चल रहा है ना उसकी स्क्रिप्टिंग वो खुद वहां पर काम कर रहे हैं एंड इसी वजह से तुम्हें thousand year of blood war arc के अंदर बहुत सारे कैरेक्टर्स का बांकाई प्लस स्टोरी भले ही सेम चल रहा है, लेकिन एक्शन सीन्स थोड़े अलग तरह से दिखाई दे रहे हैं, प्लस कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी रिवील होती हुई नजर आ रही हैं। तो राइटर खुद इसमें इन्वॉल्व है एंड इस वजह से वो अभी मांगा नहीं लिख रहा है। अब जब ये सब काम खत्म हो जाएगा, कोर फोर के आने के बाद तो थाउजेंड ईयर खत्म, उसके बाद कुबो सेंसे हो जाएंगे फ्री और कोर फोर मेरे हिसाब से अगले साल के एंड एंड में आएगा एंड उसके बाद हो सकता है टीटे कुबो सेंसे आकर के ये अनाउंस करे कि ब्लीच का हेल आर्क वापस आ रहा है। एंड जब ये चीज अनाउंस होगा, one piece पहले से पॉपुलर है, नारुतो पहले से पॉपुलर है एंड ब्लीच अपना पॉपुलैरिटी दोबारा से पा रहा है, बिकॉज उसके फैंस ऐसे वो यार सोए हुए रहते हैं।
जैसे ही ब्लीच का कोई नया चीज अनाउंस होता है या फिर ब्लीच का एनिमे या मांगा कुछ भी यार आ जाता है, अचानक से ये ज़ॉम्बी की तरह जाग जाते हैं एंड फिर वो कम्युनिटी में तहलका मचाना चालू करते हैं। और जब ये तीनों वापस आ जाएंगे मांगा में तो फिर क्या होगा पता है, वो जो सोनन जंप की जो रैंकिंग चलती है, इस महीने कौन से मांगा ने टॉप मारा है, उस समय इन तीनों की राइवलरी दिखने वाले। भाई वो जो एरा हमें दो साल बाद दिखेगा ना, वो राइवलरी के रूप में हमें वो बताएगा कि आखिर इन्हें क्यों बिग थ्री कहा जाता था। प्लस उस समय पे बहुत से ऐसे मांगास आएंगे जो मुझे लगता है कि उनकी स्टोरी लाजवाब होगी, पर वो सब इस तूफान में बहने वाले। बजाय इसके अगर तुम पहले से पॉपुलैरिटी गेन किए हुए मांगा हो तो अलग बात है, पर बिग थ्री के टाइम पे सर्वाइव कर पाना न्यू स्टोरी के लिए बहुत मुश्किल होगा। अब मैं थोड़ा बात करना चाहूंगा न्यू बिग थ्री के बारे में। अब ये न्यू बिग थ्री वाला चुतिया आप क्या है, इसके बारे में थोड़ा बात किया जाए तो ये बेसिकली कुछ लोगों ने यार ख्याली पुलाव बना के डाल दिया है। लोगों को ये लगता है कि हर एरा में यार जो टॉप के थ्री पॉपुलर मांगास होते हैं उन्हें बिग थ्री कहा जाता है। भाई इन तीनों के अलावा कोई और बिग थ्री एग्जिस्ट ही नहीं करता है, क्योंकि इन्हें बिग थ्री का नाम उसी राइवलरी की वजह से पड़ा था। एंड वो जो टॉप मारते थे ना भाई, और किसी को चलने नहीं देते थे, वो सबके सब अंडररेटेड हो गए थे उस एरा में, एंड इस वजह से इन्हें बिग थ्री कहा गया। प्लस इनकी लेंथ भी एक नेक्स्ट लेवल पे है। एंड ये जो आजकल के जमाने में कोई भी उठ के आ जाता है यार नया बिग थ्री बनने के लिए, वो अब नहीं आने वाला, बिकॉज वो बिग थ्री बिग थ्री है, इनका जगह कोई नहीं ले सकता। इनका जगह लेने के लिए एटलीस्ट इस तरीके से यार राइवलरी को स्टार्ट करना पड़ेगा किसी तीन चार मांगास को, एंड आपस में कंपटीशन करते करते यार सोनन जंप में हमेशा टॉप मार के तीस साल तक तो डोमिनेट करना पड़ेगा, जहां पर किसी और मांगा को चलने ही ना दे। ऐसा अगर कोई और फ्यूचर में कर पाता है तो फिर चांस है कि उसे न्यू बिग थ्री कहा जाए। खैर तुम्हारा क्या मानना है मुझे comment बॉक्स में बताना मत भूलना, मैं सबका रिप्लाई देने का कोशिश करूंगा। प्लस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल पर नया आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। वीडियो अगर ज्यादा ही पसंद आ गया तो शेयर कर देना, और हाँ मुझे Instagram पे भी फॉलो कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।